पहली बार में देख रहा हूं मंदिर जो की रात है यहां पर दोखो रात पर बनी हुई है यह दोखो यह दोखो बहुत यह अच्छा है देखो अंदर से महादेब जी का मंदिर मंदिर का पीछे की साइड और पीछे द्वारबन्द पे हैं मयूर हैं दो मयूर हैं और बहुत ही खुबसरत पहली बार देखा हूँ जो की रहत मैं ऐसे मंदिर है यह देखो यहां पर मात आ रहे नहीं यहां पर है और हम जाएंगे उपर पर देखो कैसा है भाई सब्सक्राइब आज हम लोग जा रहे हैं सुखा महादेब जो की सुंदरगर में हैं हम लोग घर से निकले थे लगबग सार्यनों बज़े निकले थे और हम लोग तीस किलो मेटर आ गए हैं घर से सुखा महादेब है 65 किलो मेटर अभी हम लोग संदरगर जो है एंट्री कर चुके हैं और यहां से महादेब जी का जो है सुखा महादेब जो है तीस किलो मेटर है आधा रास्ता क्रॉस कर चुके हैं अभी जाएंगे महादेब जी के पास तो एक रिक्वेस्ट आप सबको प्लीज वीडियो को लाइक सब्सक्राइब और शेर भी कर जा क्योंकि बहुत सारा मेनद भी कर रहा हूं और वीडियो कैसी लेग रहे हैं कॉमें और मैं आप लोगों फिर बताऊंगा तो चलो बिना देरी करें चलते हैं महादेब जी का पास तो मेरे साथ आप सभी बोलो हर हर महादेब हम लोग लगबग 10 किलोमेटर आगे हैं और यहां से अभी दिखा रहा है 20 किलोमेटर दिखा रहा है जो कि सुखा महादेब है और यह देखो यहां पे कानहा कूंड भी है जो की स्टोन ब्रेडर रिभर है और यह बहुत ही खुबसूरत वहाँ पे है अगर होगा तो हम लोग वहाँ पे भी जाएंगे वहाँ से 10 किलोमेटर है जो की सुखा महादेब है वहाँ से 10 किलोमेटर है तो अगर होगा तो वहाँ पे हम लोग जाएंग तो कि बहुत खुबसूरत है और देखेंगे पानी कितना है सुनने में आया है कि पानी कम होने से वहां पर अच्छा दिखता है लेकिन देखते हैं अगर तो कम पानी होगा तो अंदर भी जाएंगे देखेंगे आगे भी जाएंगे काना कुण जो चलो चलते हैं अरे क्या कर तो गाइस हम पहुंच गए हैं मंदीर जो की बालसक्रा है सुपड़ेगा गाउं है वहां पर है सुनरगा डिश्टिक में और यहां पर हम लोग पहुंच गए हैं और पहली बर मैं आया हूं मंदीर और जो भाई के लोगर पहली बार आए और नविक्ना डाल के गुगल पर देख़िया है बहुत बहुत नक्याल ड़िए पहली बार में देख रहा हूं मंदीर जो की रात है यहां पर देखो रात यह राध पर बनी हुई है एक का क्य séries तो चलो चलते हैं अंधर दर्शन करेंगे और यहाँ पर मैं दूद, फुलप और पत्ते सब कुछ लेकर अगरवत्ती सब लेकर आ गया हो वहाँ से पानी लेकर जाएंगे अंदर चड़ाने के लिए तो चलो लेंगे क recib हम यहां से पानी ले लेंगे तला यहां पर छोटा सर यह देखो और वह देखो पाहाड वहां पि हम लोग जाएंगे diplomat करने के बाद में करते हैं पहले बारा बहुत अच्छा लग रहा है यहां पर और वहां पर लेने बारा था पानी लेकिन अंकल जी बोले यहां पर छोड़ा सा तलावे तो इहें से ले लेते रहें कि देखो बहुत यह अच्छा है देख अंदर से मादेब जी का हंदिर नहीं मंदिर का पीछे की साइड और पीछे द्वारबंद पे हैं मयूर हैं दो मयूर हैं और बहुत ही खुपसरत है मैं पहली बार देखा हूँ जो कि रात में ऐसे मंदिर है और उस तरह भी मंदिर है उधर के साइट और वो कृष्ण भगमान जी का मंदिर है तो उधर चलते हैं यहाँ पर ना बहुत सारे मंदिर चुटे-चुटे ऐसे करके बनाए हैं वहाँ पर भी है यहाँ पर देखो सीब जी और एक कौन सा असूर है यह मुझे तो नहीं पता ल नाम लट्शोन और यह प्रेद व्यास है सायथ मुझे लग रहा है और उस तरफ यह सेसना यहां पर भी है और अधर भी भगमान जी है वहाँ पर देखेंगे और दर्चंबाता करेंगे करें और है और कि अधल और यह सेशना हैं और मता काली यहां पर बार है मैं अभी हूं धाड़ेश्वर बाबा जी के पास वहां पर दर्सन करने के लिया हूं यह देखिए बहुत ही कुप सुरात हैं बाबा जी तो दर्सन सब जगा कंप्लीट हो गया है अभी चलते हैं पहारी पहार पर अभी जाएंगे वहां से मैं पूरा चारो तरप का में आप यहां भी खरीद के चड़ा सकते हो और आपने ले भी ले सकते हो यह देखो बहुत सारा है अभी हम लोग जा रहे हैं पहार के उपर और यहां पर स्टॉल भी लगाए हैं बहुत सारे लगबर 20-30 स्टॉल लगे होंगे और मंदिर के लेप साइड में गनेश जी है और राइट साइड पर है पारवती जी हैं बहुत ही खुबशुरत है और अभी जा रहें पाहार पर यह देखो तो हम लोग अभी पहुंच गये हैं पासी में है उस तरफ जो सुखा महादे मंदिर है उस तरफ है और इधर पाहाड है और यहां पर तारणी भग्मान है नहीं त तो वहां पर दर्शन करेंगे दर्शन करने के बाद उपर जाएंगे उपर से व्यूज देखेंगे और आप लोग को भी दिखाएंगे और चलो चलते हैं उपर और यह क्या कर रहा है अरे कहां यह इसमें एरजस्ट नहीं होगा भाई यह देखो यहां पे मातारे नहीं यहां पे है और हम जाएंगे उपर अरे भाई यह देखो उपर देखो कैसा है भाई खड़ी चाड़ाने भाई देखो जैस्री राम जैस्री राम वह भाई बहुत डेंजर है देखो भाई और उपर से मैं चपल पहन के आगया हूं सू पहना चाहिए सू पहने से चाहता है लेकिन यह दो कैसा चड़ते हैं इसमें कि अब बाल बजगा है आप में अब करते हैं अ कि यहां से अब कैसे जाएंगी अरी इस तरह पहें तो गाई सम्वाई बहुत घड़ी चारान है वह पर फैनली पहुच गया है और थोड़ी दूर है यह देखो यहां पर पर पाई बुरसे ले लें सब पर रहे हैं बहाई चेक आउट दे भीओ कि बहुत थाएंगी पाई बहुत अब घब करते हैं पर वो रहा वहाँ पर नीचे मंदीर है वह देखे वहाँ पर सुखा महादेब जी का मंदीर है हम लोग इसी रास्ते में से आये थे क्या ही दीख रहा भाई देखो काईस नीचे दोखा कैसा है यह देखो बहुत ही डेंजर है वाई लेकिन उपर आने के बाद यहां का जो भीव है बहुत ही सुन्दर है गाईस मैंने एक्सपेट नहीं कहा था कि उपर मतलब ऐसा पाहाड भी होगा और ऐसा बहुत ही क्कुपसॐरत होगा लेकिन बहुत ही अच्छा है और यह देखो को के नीचे पर विए सी कुमक्त हुआ कि अच्छा है कि यहां पर 67 तो है सब्सक्राइस है आप जरूर यहां पर आए और घूमिए और बहुत ज्यादा लेट हो गया है लगबक तीन बज गया है काना कुन जाने बाले थे लेकिन अभी कैंसल करना पड़ेगा फिर कभी आएंगे घुमने के लिए अभी फिलाल कैंसल कर देते हैं और एक बार घुमने के लड़ जरूर आएंगे यहां पर तो बहुत अच्छा लग रहा है यह देखो गाइज उतरने का तो मनी नहीं कर रहा था यह आप से लेकिन क्या करें भ बहुत वेज़ भुक लग रहा था चलो चलते हैं नीचे गाड़े में जाएंगे और घर भी जाएंगे और होटेल्स देखेंगे यहां पर कुछ होटेल होगा तो वहां पर खा लेंगे कुछ ना कुछ चलो हरार महादेर हरार महादेर वाल से जिवर रहे हैं मनें चलो भाई महतारानी का हम पर ठीक से रिटन भी जाए घर पे तो चलो तो गाइस हम लोग नीचे आ गए हैं उपर से और उपर वैसे के लिए व्यू पॉइंट है बहुत आचा खुबसूरत है और यहां पर चातिस गड़ से बहुत सारे लोग आ मातारानी का मंदीर है और पहाड भी बहुत ज्यादा खुबसूरत है तो अब चलते हैं बहुत ज्यादा भूख लग रहा है तीन बजगा अब जाएंगे खाना काके फिर जाएंगे घर तो गाइस यहां पर अभी हम लोग बुप खा ले हैं क्योंकि अब खाना नहीं खाए जाए पेट भी पर हो जाएगा है हुआ है है कि तो जाए ररेक घर में जाएंगे घर में खाना पर ना करेंगे अब यहां पर भुप खाएँ हैं लjours से समूसा कुछ खा लिए और फिर पिर जएंगे घर है कि अ गया तो काहिस 国 day और जो महादेब जी का दर्सन करने के बाद फिर हम लोग गए थे पहाड पर पहाड चड़ने के बाद फिर आये गुपचूफ और यहां पर समोसा खाये लिए और थोड़ा साल लेके जा रहे हैं रास्ते में भूग लएगा तो फिर खाएंगे और हम लोग को बिल्कुल भी एक्सपेट नहीं किये थे कि यहां पर ऐसा भी सीन है बहुत ज्यादा अच्छा लगा व्यूपन बहुत खुपसूरत है महादिब जी का और मैं पहली बार यह देख रहा हू मंदिर जो की हम लोग का जो रत है रत के उपर बनाए है रत जैसे बनाए है मालोग और बहुत ही खुपसूरत है आप या सकतो और वीडियो कैसी लेगी प्लीज कॉमेंट सेक्शन में जलूर लिखेगा अगर आप यहां तक वीडियो देख चुके हैं तो वीडियो को लाइ पे और प्रोम पे भी सर्च किया लेकिन नहीं मिला फाली इतना मिला है कि सुखा नाम का एक बग्ति था उसी के नाम पे उसी ने यहां पर स्तापना की थी तो उसी के नाम से ही सुखा महादे पढ़ गया है नाम यहां का जो पुजारी है पुजारी जो है उनलोग को मैं इस्ट्री के बारे में अपसोस लेकिन हर जितने भी मंदिर पर पुझारी है यहां पर जो गाओं के लोग है मतलब उनलों को पता होना चाहे कि श्ट्रीक जा है लेकिन अपसोस उनलों को पता नहीं था कुछ में तो चलते हैं अभी अभी तो बहुत ज्यादा दूर जाना पड़ेगा हम लोग लगबग 66 क्लोमीटर अभी हम लोग का खायर है अभी जाएंगे चार सुग्रा यह थी हुआ हुआ है